नमस्कार दोस्तों, dehatikichan me aapka swagat hi. आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही कम मसालों का इस्तेमाल करके dehatikichan. यहाँ पे दोस्तों सिर्फ खड़ा मसाला ही इस्तेमाल करेंगे। सबसे पहले चिकन को में नमक डाल करके और आधा नींबू डाल करके कुछ देर के लिए इसको हम छोड़ देंगे, लगभग आधे घंटे के लिए, ताकि नमक चिकन के अंदर तक चला जाए। चलिए दोस्तों, तब बनाने की प्रक्रिया स्टार्ट करते हैं। बने रहिएगा हमारे साथ वीडियो में अंत तक और देखिए किस तरह कम से कम मसालों का इस्तेमाल करके स्वादिष्ट चिकन बनाया जाता है देहात में। थोड़ा सा खड़ा जीरा और लहसुन डाल दिए हैं, इसको हल्का सा फ्राई करेंगे। अब इसमें मिर्च डाल देंगे, हरी मिर्च जो काट के रखे हैं, इसको भी और थोड़ा सा फ्राई करेंगे। फ्राई प्याज को दोस्तों अभी डालना नहीं है, पहले हम चिकन को डालते हैं और इसको थोड़ी देर तक, जब तक इससे पूरी तरह से पानी नहीं निकल जाता है तब तक इसको हम ढक ढक करके चलाते रहेंगे। देखिए दोस्तों, अब पूरी तरह से आपको नज़र आ रहा होगा पानी निकल गया है, निकल रहा है। अब हम काली मिर्च को थोड़ा सा कूट लिए हैं, तोड़ दिए हैं सिर्फ उसको कूट करके, अब उसको डाल देते हैं। अब इसमें अब प्याज को ऐड करेंगे और प्याज को ऐड करने के बाद कुछ देर के लिए इसको और फ्राई करेंगे जब तक प्याज हल्का गल ना जाए। अब इसमें नमक ऐड कर देते हैं। नमक, हल्दी और टमाटर तीनों ऐड कर देते हैं एक साथ में और इसको हम कुछ देर के लिए पकाते रहेंगे। जब इसकी पानी अच्छी तरह से सूख जाएगी, ऊपर ऊपर जब तेल नज़र आने लगेगा तो हम इसमें पानी ऐड करेंगे। देखिए अब तेल नज़र आ रहा है, ये अच्छी तरह से प्याज भी चिकन भी फ्राई हो चुका है। अब अपने हिसाब से जितना आपको ग्रेवी रखना है उसके हिसाब से आप पानी ऐड कर दें। ग्रेवी कम चाहिए तो पानी कम ही डालें। लास्ट में थोड़ा धनिया का पत्ता ऐड कर देते हैं।
तो ये मेरा चिकन बन के तैयार है, बिल्कुल देहाती स्टाइल में। एक बार अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और कैसा लगा मेरा वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताएँ। धन्यवाद, नमस्कार, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।